आपको इस तबाद जवाब नहीं चाथा है मीजिस में आज़ा हूँ आपने सारे प्रश्ने को उचे हैं, सारे सारे महत्वोपूर्पूर्श्ने हैं मैं इन सारे प्रश्ने को एके करके लेता हूँ तब से पहले लगल वन में तू स्टेज एक्जाम क्यों एक करोड़ पच्छिस लाख क्यास पाथ इस्टुडेंट्स ने अप्लाई किया है इतनी बड़ी संखिया में देश गोहर में अगर रेक्रूट्मेंट करना है तो आपको एक लेवल के एक्जाम से सिंगल एक्जाम से करना बहुत मुश्चिल है तो फिर भी हम इसको रेक्जामिन करेंगे इतनी बड़ी संखिया में एक करोड़ परच्छिस लाख कैंडिडेट्स अगर हो तो कैसे उनको एक साथ सेम लेवल सेम तरीके से सेम लेवल अफ हार्डनेस और क्वेश्चिन की यह सब करना अत्ती डिफिकल्ट आप सब इस प्रक्रिया से गुजर चुके हो आप भी समस्ते होंगे इसलिए इसके दो एक प्रेलियम एक्जाम और उसके बाद में एक कंपिटर बेस टेस्ट टू इस तरह से करके किया लिए वो नोटिस में लिखा गया था कि अगर जरुद पड़ी अगर परिस्टिटी वी तो उसके दो लेवल किये जाएंगे पहला यह दूसरा आपका प्रेश्च में की टेन प्लस टू में ग्रैजुएट्स को कैसे अलाव करें देखिए किसी भी एक्जाम में मिनिममम कॉलिफिकेशन का स्टैंडर्ड होता है मैक्सिमम कॉलिफिकेशन का नहीं होता है कभी यह कानूनान कॉंस्टिटूशनल विवस्ता में हम लोग काम कर रहे हैं Constitutional विवस्ता की इसाब से हम minimum prescribe कर सकते हैं, maximum prescribe नहीं कर सकते हैं तो 10 प्लस 2 के लिए जो qualification वाला scale है, उसमें अगर graduate बैठे हैं तो उसको रोकने का हमें कोई अधिकार नहीं है किसी को कोई अधिकार नहीं है, अगर कोई नया इसके बारे में कोई नया नया पालिका की तरफ से कोई चीज आती तो अलग बात हैं, लेकिन हमारे पास कोई अधिकार नहीं है दूसरा विशे था ये तीसरा विशे आपने रखा समय का देखिए शुरू में इसके लिए जो इस एक्जाम को कंड़क्ट करने के लिए एक्टिकेशन आई दोनों के दोना एक्जाम्स में एक करोर से जदा एक्टिकेशन आई तो जो examination conduct करने के लिए agency हमको hire करनी थी, उसको hire करने में time लगा, 6 मेने से ज़्यादा लगा, naturally इतनी बड़ी संख्या में अगर exam करना है, देश में, तो अपने आप में वो एक बहुत बड़ा challenge, it's a humalian task, it's a huge task, it's a very very big challenging task, तो agency को select किया गया, select करते करते करोना आ गया, करोना के phase में बेरी हुई, लेकिन फिर भी despite करोना, तुरंत December 2020 में exam की process चालू हुई, exam की process चालू हुई, और despite second wave of करोना, फिर दी exam किया गया, with all the precautions, all the safety things, करके इसको लाए, जो दूसरा वाला group B का exam में, उसमें cat में चले गए थे बच्चे, क्योंकि करीब 5 लाग क्या असपास applications अपी थी, जिसमें photograph properly match नहीं हो रहा था, तो naturally अगर application में photograph match नहीं हो, तो उसको आप exam में कैसे लोगे, तो वो विशे आया था, तो उस विशे के कारण लोग गैट में गए थे, administrative tribunal ने जैसी उसका रमादान किया, फैसला किया, उसके फैसले के तुरंत बाद में हम लोगों ने exam के process को आवे किया, कोई उसमें देरी की और हमारा देखिए, हमारी सरकार प्रधानुंतरी श्री नरेंद्र मोदी जी का intent हमिशा है कि maximize करना है रोजगार को, इसलिए आप देखिए, इतनी बड़ी संक्या में, याने railway में एक लाग चैलिस हजार total, एक लाग पांच हजार group D की category में, लेवल बन की category में, और लेव बड़ी बात है, फिर आपको आपका चाथा point, चाथा point आप देखिए, ज्यादा से ज्यादा candidates को first stage से second stage में जाने का मौका मिले हैं, इसके लिए 2015 तक हमेशा preliminary exam जो होता था, first stage होता था, उससे 10 गुना लिये जाते थे, के वंक 10 गुना लिये जाते थे, 2015 के बाद में, पहले ही संखिया बढ़ा के 15 गुना कर दी गई, जिससे कि ज्यादा से ज्यादा candidates को main exam के लिए जाने का मौका मिले, और 2019 में इस संखिया को 20 गुना किया गया, ताकि ज्यादा से ज्यादा लोगों को आउस्तर मिले, ज्यादा ज्यादा लोगों कि first stage जो preliminary exam इ कर गया, तो maximum लोगों को हमें chance देने का intent है, इस intent के कारण 20 गुना किया गया, जो 10 गुना था, 2015 से पहले उसको 20 गुना किया गया, 2019 में, तो ये pro students, pro candidates वाली approach है हमारी, और हमारी intent एदम, नेकनियती से काम कर रहे हैं, सत्याई से काम कर रहे हैं, देखे कोई भी कहीं जगे से कहीं कोई paper league होने की बात नहीं है, कहीं पे कोई exam के manipulation की बात नहीं है, जो आज शिर्फ मुद्दा है, मुद्दा शिर्फ इतना है कि short list candidates कितने की हैं, यही मुद्दा है, इस मुद्दे को solve करेंगे, इसको भी हम बहुत sensitively solve करेंगे, हमारे लिए चात्र, हमारे साथी हैं, हम हमारे बहने जो exam दे रहे हैं, तो हमारे लिए बहुत important है, हम इसको बहुत sensitively answer करेंगे. चात्रों को कह रहा हूँ कि यह आपकी संपत्ती है, आप अपनी संपत्ती को जलाने के लिए क्यों बाहर निकले हैं, और हम आपकी बात को शुरू से सुन रहे हैं, जिस दिन आपने पहले point रखा, उसी दिन हमने तुरंट इसका, जैसे ही दूसरे दिन ही मेरे निजर में आ लेवल 3 पे 4940 उसके अगेंस्ट कितने शॉट लेस्ट इस नाइंटेट ताउजन एट टाउजन एट टाइट तरी बीज गुने, तो जो नोटिस के अंदर प्रक्रिया है, एक्जाक्ली उसके हिसाब से किया है, हर एक से, लेवल 2, लेवल 3, लेवल 4, लेवल 5, लेवल 6, हर यूल 8 ญ, अप्रट टे टीजर, किए अट किया गया है, इसलिए नम, यूनिक वाली बात आ गए, अब मुद्ध उनका है जिन लोगों ने तयारी कर ली है, उनको लगता है कि हमें एक बार और चांसमेल ज़ए, इसलिए हम इसको बहूँ कॉना और गरहते हम उन्य टारेंज कि अभी पूर्ट के डिए जुटिक्राइब करने अगर पर हो नागर के इस विए पर दिए बूर्स पिरिए यह तो रहा है। Starh Selection Commission का बहुत बड़ exam इन सभ Selection éléments की संख्या होती है 5-7,-8,-10,-8 यह एक करोड़ कीशिंट स्युंट आप यह तु देश। देखें MAY कि कफिन कितना है एक करोड़ application, सबकरोड antakeños एक करोड़ 25 लाइक करोड़ 54 ₹ This is something government were aware ज़र पर रहाइक भाल़ spread करना इतना ताइम लगेगा, जए कोई करेगा, और उसके बाद भी आज देखा कि गया से आर्टेमिकी तश्वीरे आ रहे हैं, क्या यह कंदे नहीं हो पा रहे हैं, कहां पर यह lack of communication आपको लगा यह जो चुका है, कुछ लोग इसका गलत फाइदा उठा रहे हैं, और उनसे भ को भमित न करें, कोई गलत इसका उप्योग न करें, यह चात्रों का मामला है, यह देख का मामला है, इसको हमें सेंसिटिवली अंडल करना चीए, और इसमें हर तरीके से संभेदन शीर्टा के साथ इसमामले को लेना चीए, शर्कुछ इस चात्रों को पर इस थायार जाज आप कबरों की जाज करिए, देखो जो पुलिस का पुलिस की प्रक्रिया है, वो अलग सीज़े, मैं अब भी मुद्धा है, जो उस मुद्धे को कैसे सॉल करें, उस पे सुचना है, हमेरे फॉर्वर्ड लुकिंग होना पड़ेगा, अब लुकिंग होना पड़ेगा, अब पड़े लोगने का जो मुद्मेंट चल रहा है, च्ट्रैक पे सुडेंट पैठे हैं, क्या उन राज्यों के मुख्यमंत्री से आपकी बात हुई है, और क्या कुछ आप लोग की संदर्ग में की चैज़े बिलकुल, सब ज़ेगे, लाइन और स्टेट का जो रोल होता है, र अमेरेका से ज्यादा तर जगे से स्टुडेंट ने इस विशय को स्विकार भी किया है, और मैं अभी भी रिक्वेस्ट करूँगा एक बार फिर सारे स्टुडेंट बंदों को, चात्रों को, कैनिडेट को, कि आप प्लीज अपनी ग्रिवैंस को, अपने पॉइंट को, अप इस को भी रफट, दिन जो नहीं इस से गोँजाफें ते लिए देखो, कमिटी एक बहुत ही सीनियर आफिशार्स की है, और ये कमिटी हर चीज को जितने भी मुद्वे को अएंगे, और हर एक मुद्वे को जल्दी सब्दी का time limit का, कितना time ही हमने? अपर जी पमिटी की रिपोर्ट आने का क्या है? अजल्दी से जल्दी हमारा यह मैं कि इसके मुद्धे को बिल्कुल भी डिले न करके जल्दी से जल्दी सॉल्ड करें तोला दो तक सारे के सारे के अपने संसल सब्मिट कर सकते हैं मुटे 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 मुद्धे तो अभी आ चुके हैं इसलिए मुझे नहीं रखता है कि इसमें बहुत जादा टाइम लगीगा मुटे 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 मुट इग्जाक्ट किसी भी लेवल पे नोटिस में जो लिखा था कि 20 गुना कंडिडेट लेगे अगर आप आपके सामने टेबल रखा हुआ है 5663 की जिए के एकलाक 13 जार याने 20 गुना 4940 के लेवल 3 में 98,833 20 गुना 161 के एगेंस 32,23 बीज गुना 17,393,347,346,64 20 गुना 7,124 वेकेंसी के एक लाक 12,413 बीज गुना एग्जाक्ट बीज गुना है हर एक लेवल का अब इस्टूडेंस क्या कह रहे हैं कि जिन कैंडिडेट्स ने एक से ज़्यादा लेवल में कौलिफाय कर दिया है उसके कारण सपोज मान लेजिए लेवल 3 में जो लेवल 5 का कैंडिडेट है वो भी कौलिफाय हो गया है तो लेवल 3 में कोई एक कैंडिडेट को जो कौलिफाय नहीं हुआ है उसे लगता है कि अगर उसको यूनीक के साथ से काउंट करते तो शायद उसको भी एक मौका मिल जाता है में एक्जाम देने का और अब रहे यह मुद्ध यह अब जो नोटिस इंवाइटिंग एक्जाम है एक्जाम का जो नोटिफिकेशन होता है उसकी एक केंटिटी है वो कोट का मैटर है वो लीगल मैटर हो जाता है एक्जाक्ली उसके हिसाब से किया गया एक्जाम का एक्जाम को उसी हिसाब से कंड़क्ट किया गया उसी हिसाब से शॉट लिस्टिंग की गई अब जब यह मुद्ध आया है तो इस मुद्धे को solve करने के लिए कोई नी कोई तरीका निकालना पड़ेगा तो आपका जो प्रश्न है, आपका प्रश्न है जाली दिया है कि क्यों है आपके सामने डेटा सामने रख्यों में, डेटा आप सब के सामने है, बिल्कुल, एक्जाक डेटा है और ये डेटा हमने पहले दिन ही दे दिया था जो तर्म कंडिशन सालेडी जब परश्न है कोई कोई तो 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 उसके अधार पर ही ये सब कुछ किया गया होगा हाँ बिल्कुल ठीर, ये कमेटी या आपको कुछ राफ्ता आप नहीं दिख रहा है, क्या ये जो कमेटी इंदी ओर देगी, क्या उसके अगेस देगी जो आपके सामने करिशन साले वाले थे बात रही है ना, कि आपकी बात कि लोग कोड जाएंगे अपने को तरीका ऐसा सॉल्व करना पड़ेगा, कोई तो ऐसा तरीका निकालना पड़ेगा जिससे कि जो लोग शॉट लिस्ट हुए हैं, उनका भी करियर अशक्ट न हो, उनके प्रोस्पेक्ट सी कमजोर न हो और जो लोगों की ग्रिवांस है उस ग्रिवांस को तो अड्रेस करना पड़ेगा में शात्रों का मुद्धा है और लोगोंने अगर ग्रिवांस रेज किये तो हमारी ड्यूटी है कि उसको में अड्रेस करना पड़ेगा में